दोस्तों, वीडियो में हम लोग इन डेप्थ में एनालिसिस करेंगे England 11 women's versus Netherland women's के बीच जो एक सबसे बेस्ट मैच होगा करंट टूर्नामेंट का ECC women's T10 का। वीडियो में इन डेप्थ दोनों ही टीम के बारे में कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं दोस्तों। इस मैच में जो बैटिंग ऑर्डर है या फिर नंबर ऑफ ओवर्स, कौन से बॉलर्स डालेंगे, ये सब कुछ दोस्तों डिपेंड करेगा मेरिट के ऊपर। यहाँ पे टीम्स I don't think ये बहुत ज़्यादा चेंजेस या फिर रोटेशन करेंगे, अपने बेस्ट इलेवन से बेस्ट पॉसिबल तरीके से खेलने का कोशिश करेगा दोनों टीम। तो ध्यान से वीडियो देखना, आई होप ये मैच बहुत मज़ेदार हो और उसके लिए वीडियो आप ध्यान से देखोगे तो इस मैच का स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों के कॉम्बिनेशन क्रिएट कर पाओगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस मैच के एनालिसिस। लाइक करके स्टार्ट रखना, अगले मैचेस के कवरेज अपडेट डेमो टीम के लिए जुड़ सकते हो टेलीग्राम, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में अवेलेबल है। कट्टम ओवल स्पेन में होगा मैच। 80 रन यहाँ पे ऑन एन एवरेज बनते हैं, 80 90 तो इस मैच में 90 के आसपास रन बनना चाहिए। दोनों अच्छा टीम है और दोनों अपना 100% देगा। कौन स्ट्रॉन्ग ज़्यादा है? मुझे लगता है कि स्लाइटली ना नीदरलैंड वोमेन्स के पास एक्सपीरियंस ज़्यादा है compare to England women. Yes, England women के पास क्वालिटी है बट एक्सपीरियंस कम है कंपेयर टू नीदरलैंड। मुझे लगता है नीदरलैंड मैच शायद निकाल ले। मैचेस पाँच खेला जा चुका है, चार बैट फर्स्ट एक बैट सेकंड ने विन किया। देखो सब इंग्लैंड के फेवर में टीम बनाएगा बट आई थिंक स्लाइटली मुझे नीदरलैंड बेटर लग रहा है, बट मैं अच्छा बैटर्स को रखूंगा। जैसे कि हो गया इंग्लैंड से। इंग्लैंड से देखो इस मैच में कौन ओपन करेंगे पता है आपको? इस मैच में आपको बेथन एलिस ओपन करते हुए दिखेंगे, जो लास्ट मैच में बैट टीम बॉलिंग कुछ नहीं किया था। आपके लिए सबसे बेहतरीन प्लेयर है एज बैटर बेथन एलिस, जो आपको बॉलिंग से भी पॉइंट्स देते हुए दिख सकते हैं दोस्तों, अच्छी प्लेयर है। नंबर वन इस मैच में इंपॉर्टेंट ऑप्शन इंग्लैंड इलेवन से Beth Ellis. Number two Beth Gammon को आप बैक कर सकते हो इस मैच के लिए। मुझे दो प्लेयर बहुत अच्छा लगा। बेथन गैमन ये अच्छी प्लेयर है, रिकॉर्ड डोमेस्टिक में अच्छा है। आ, दोस्तों बेथन एलिस अच्छी है बट बेथन गैमन सिर्फ बैटिंग से पॉइंट देंगे। स्टिल दो प्लेयर जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट है वो Beth Ellis. Number two important player इस मैच में Ciara Green. Number two important player Ciara Green जो बॉलिंग से पॉइंट्स देंगी और कैप्टनसी कर रही है टीम का। दो प्लेयर आ चुका है। तीसरा number important player Ria Packrell, इसके पास एक्सपीरियंस है, ये बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकती है। तो ये हो गया हमारा तीसरा प्लेयर, ठीक है, इस मैच से। चौथा प्लेयर मिली टेलर, चार प्लेयर आ चुके हैं। पांचवा प्लेयर बेथन गैमन रहेंगे। कौन नंबर देख लो पहले मैंने किसको कहां पे रखा। सबसे important Bethany Ellis, number two Ciara Green, number three Ria Packrell. देखो रिया पैकरेल भी दोस्तों शार्लेट एडवर्ड्स वैसे ट्रॉफीज खेल के आ रही है, अच्छी एक्सपीरियंस है रिया पैकरेल। फोर्थ ऑप्शन कौन रहेंगी दोस्तों? फोर्थ ऑप्शन मिली टेलर और उसके बाद फिफ्थ ऑप्शन रहेंगी दोस्तों Bethany Gammon. Bethany Gammon as a batter play करेंगी, मैं रिपीट कर रहा हूँ। बेथन एलिस जो है ना इन्होंने बॉलिंग भी करना है इस मैच में। मुझे लगता है फर्स्ट मैच में इन्होंने तेईस रन और एक ओवर डाले थे दोस्तों। ये अच्छी प्लेयर है, इसको बैक कर सकते हो fourth option. As fifth option दोस्तों आप डेसी गिफ्ट या कैसिडी मैकर्थी को यूज़ कर सकते हो दोस्तों, बट मैं ये चार एंड पांचों ऑप्शन के साथ जाना प्रेफर करूंगा। उसके बाद according to condition like if they gonna ball first, आपको लगता है टीम विन करेंगे बॉलिंग फर्स्ट स्पेशली, तो गिब्स को ले लेना मैकर्थी। जो मुझे देख के लगा कि दोनों टीम बैटिंग से दोस्तों विकेट लॉस कर सकता है, स्पेशली इंग्लैंड इलेवन दोस्तों मुझे बैटिंग स्ट्रांग दिख नहीं रहा है, इनका बैटिंग वीक है, ये बैट फर्स्ट कोलैप्स भी करा सकती है दोस्तों, ये बात याद रखना। Opening bowling C McCarthy, D Gibbs, S Pye. Death में कौन करेंगी? रिया फैकरेल कराएंगी, बेथन एलिस कराएंगी और क्रिस ग्रीन करते हुए दिखेंगी या शियारा ग्रीन करते हुए दिखेंगी इस टीम से डेथ में बॉलिंग। बेथन गैमन वेल्स के लिए रिसेंटली 45, 45, 18, 36 अच्छे फॉर्म से आ रहे हैं दोस्तों। बेथन एलिस सेंट्रल स्पॉक्स के लिए खेलती है, बैट बॉल दोनों कराती है, अच्छी प्लेयर है दोस्तों, important option. Ciara Green Sussex women के लिए कंसिस्टेंटली विकेट निकाल के आ रही है दोस्तों और ये कैप्टनसी करा रही कराएंगी। रिया फैकरेल इन्होंने शार्लेट एडवर्ड्स या फिर दोस्तों the hundred जैसे टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट कर चुके हैं दोस्तों, अच्छा एक्सपीरियंस है, अच्छी प्लेयर है, यंग है बट एक्सपीरियंस है। कैसिडी मैकर्थी चाहो तो ग्रैंड लीग यूज़ करना, गिब्स को यूज़ करना, ससेक्स के लिए खेलिए। इनमें से कैसिडी मैकर्थी स्लाइटली ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जिन्होंने ट्रेंट रॉकेट के लिए एक आधा the hundred के लिए मैचेस खेल चुके हैं। मिली टेलर ससेक्स के लिए एक ससेक्स की प्लेयर है, टूर्नामेंट में अच्छी बॉलिंग करा रही है और जो स्पिन बॉलर है मस्ट भी प्लेयर होना चाहिए, स्पेशली बॉल फर्स्ट। अब आते हैं कहाँ पे, नीदरलैंड से। इन्होंने तीन का तीन विन किया और इस मैच में नीदरलैंड से सबसे इंपॉर्टेंट आयरिस ज्विलिंग और उसके बाद सेकंड बेस्ट रॉबी रिच के आपको खेलते हुए दिखेंगी। दोनों इस मैच में बढ़िया कैप बीसी कॉम्बिनेशन है, मैं शायद इसी कैप बीसी कॉम्बिनेशन के साथ जाऊंगा। दो प्लेयर ऐड हो चुके हैं हमारे पास। तीसरा प्लेयर इस टीम से दोस्तों और कोई नहीं, कैरोलिन डी लैंगे होंगे दोस्तों, जो सबसे बेहतरीन लेग ब्रेक बॉलर में से एक है इस टीम का। तीन प्लेयर आ चुके हैं हमारे लिए जो तीन मस्ट पिक प्लेयर है। चौथा प्लेयर मैं हना लैंडर को प्रेफर करूंगा इंटरनेशनल एक्सपीरियंस के साथ दोस्तों, ये आपके लिए अच्छी डिफेंशियल है दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि इनके जो ओपोनेंट है इंग्लैंड इलेवन, उनका बैटिंग यूनिट वीक है, तो हना लैंडर आपके लिए अच्छी पॉइंट्स देते हुए दिखेंगे। तो फोर्थ ऑप्शन हना लैंडर हो चुके हैं। कौन कौन? आयरिस जूलिंग, रॉबी रिच के number one Iris Zwilling, number two Robbie Rich के कैप बीसी कॉम्बिनेशन, उसके बाद नंबर थर्ड दोस्तों Caroline de Lange, number fourth Hannah de Lander रहेंगी। चार प्लेयर आ चुके हैं। पांचवा प्लेयर इस टीम से ए थॉम्सन को लेना दोस्तों and six player Caroline van Koolwijk. मैं मानता हूं कि Caroline van Koolwijk slightly more important है क्योंकि ये बैट बॉल दोनों से पॉइंट देती है। ए थॉम्सन फिलहाल बैटिंग से ज़्यादा पॉइंट्स देंगी, बट हाँ डिसेंट प्लेयर है, तीनों मैच में रन बनाए इन्होंने। तो ये हो गया fifth and six Caroline van Koolwijk and N Amezen Thompson, ये हो गया हमारे लिए फिफ्थ एंड सिक्स्थ ऑप्शन। उसके बाद सेवेंथ बॉलिंग ऑप्शन में भी डिकलिंग या फिर खुराना को यूज़ करना है तो करो, बट मुझे लगता है कि इस मैच में आपको मौका नहीं मिलेगा। इसकी में लास्ट मैच में कुछ नहीं किया तो हम लोग नहीं लेंगे इनको अपनी टीम में।
बेंच में डोना पॉलेट खेल रहे हैं दोस्तों, बेंच से अगर आती है में भी दो ओवर डाले, यूज करना है तो कर सकते हो ball first. Opening bowling Iris Dooling, Robbie Rich के, कैरोलिन डी लैंगे। डेथ में कुलविस, खुराना, रिच के। इस मैच में दोस्तों आयरिस जूलिंग शायद दो ओवर डालते हुए आपको दिखेंगी, सबसे बेहतरीन प्लेयर है इस टीम का। ये सीरीज से पहले का रिकॉर्ड कुलविस थोड़े बहुत पार्ट टाइम बॉलिंग कर लेती है, थॉमसन हो गया, बस best player Iris Dooling, Robbie Rich के कंसिस्टेंटली इंटरनेशनल क्रिकेट में अच्छी परफॉर्मेंस देके आ रही है, दोनों प्लेयर जहर पिक होनी चाहिए। कैरोलिन डी लेंगे उसके बाद थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर, और हाना लैंडर ये इंटरनेशनल में थोड़े कम बॉलिंग कराया, बट यहाँ पे इस सीरीज में टी टेन में दस मैच में चौदह ओवर है, तो शायद हम लोग इनको बैक कर दें। अब चलते हैं हम लोग फटाफट से ड्रीम इलेवन टीम में। अब तक दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम चैनल। चलते हैं ड्रीम इलेवन टीम में। दोस्तों फिलहाल जो मेरा ड्रीम इलेवन का टीम रहेगा उसमें मैंने आर लॉरेंस को ट्राई किया अपने टीम में। दोस्तों लिबी थॉमस को भी आप ट्राई कर सकते हो, वर्ट को भी ट्राई कर सकते हो, बट लॉरेंस से भी सही होगा आई थिंक लिबी थॉमस खेला तो लिबी थॉमस, चलो लिबी थॉमस लेते हैं। लिबी थॉमस से इस मैच में शायद टीम ओपन ना कराए, ये बात याद रखना। बी गैमन सही चॉइस है, बट थोड़ी देर बाद हम लोग सोचेंगे। फिलहाल रिया फैक्रिल को यहाँ से मस्ट पिक बना के चलते हैं दोस्तों हम लोग अभी के लिए। Okay, Iris Dooling must pick, Starc को मैं नहीं लूंगा। रॉबी रिच के must pick player, Bethan Ellis इस मैच के लिए मस्ट पिक प्लेयर है। यहाँ से हमें शिया ग्रीन इंपॉर्टेंट है, सी डी ग्रीन लेंगे हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मिली टेलर ने अच्छा बॉलिंग कराया और बाकी हना लैंडर थोड़े बहुत हाँ सही पिक है। अब उसके बाद हमारे पास दो बॉलिंग प्लेयर्स के ऑप्शन बच चुके हैं। मैं गैमन कुलविस को ले सकता हूँ या फिर दोस्तों मैं ले सकता हूँ थॉमसन एंड कुलविस को। मैं कुलविस को स्लाइटली मोर इंपॉर्टेंट मानता हूँ क्योंकि आपको बॉलिंग जरूर करते हुए दिखेंगी और इनके साथ मैं फिलहाल थॉमसन को जा रहा हूँ जो ओपन आ रहा है। दोस्तों गैमन इस मैच में ओपन आ सकती है दोस्तों, या फिर बेथन एलिस भी इस मैच में ओपन आ सकती है, इनको यूज़ कर सकते हो। फिलहाल मैं गैमन नहीं ले रहा हूँ, उनका सिलेक्शन भी फिलहाल कम ही है। फिलहाल जो मेरा कैप्टन बनेगा डिफॉल्ट आयरिस जूलिंग और मेरा डिफॉल्ट वीसी है इस मैच में रॉबी रिच के, ना कि कोई और प्लेयर, क्योंकि रॉबी रिच के का एक्सपीरियंस सबसे अच्छा है। बेथन एलिस अच्छी प्लेयर है, लॉजिकली आप कैप वीसी बना सकते हो, हाई चांस है ओपन करेंगे इस मैच में। फिलहाल के लिए गाइस ये रहेगा मेरा टीम। इस मैच के रिलेटेड कुछ भी और अपडेट हुआ नेक्स्ट मैच के कवरेज या फिर हुआ डेमो टीम शेयर होगा आपके साथ टेलीग्राम पे। दोस्तों आपको जुड़ना है टेलीग्राम का लिंक मिलेगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में। थैंक यू गाइस, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.